आप सबको नमस्कार। अभी हम लोग English language and literature code number one eight four के term 2 के syllabus को काफ़ी अच्छे से समझेंगे, क्या हमको term 2 के लिए प्रिपेयर करना है। तो चलिए देखते हैं। तो term 1 तो लगभग ओवर हो चुका है, अब term 2 पे फोकस करना है हमको। तो term 2 में पहला जो है ना वो है रीडिंग। तो रीडिंग में जो क्वेश्चन होंगे वो बेस्ड होंगे अनसीन पैसेज के ऊपर। ऑलरेडी आप term 1 में इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, जिसमें जो असेसमेंट होगा इन्फरेंस का होगा, इवोल्यूशन होगा, वोकैबुलरी होगा, एनालिसिस होगा और इंटरप्रिटेशन होगा। इसमें जो डिस्क्रिप्टिव पैसेज आएगा वो 400 से 450 वर्ड्स का होगा और एक केस बेस्ड फैक्चुअल पैसेज होगा जिसमें विजुअल इनपुट हो सकते हैं, हिस्टोरिकल डाटा, चार्ट एटसेट्रा हो सकते हैं। ये 200 से 250 वर्ड्स में आएगा। अगर इस टाइप के आप देखना चाहते हैं तो मेरे term 1 के बहुत सारे सैम्पल पेपर में आपको इस टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे और term 2 के लिए तो मैं अपलोड करूँगा ही। राइटिंग में जो है ना, इसमें डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ है, डायरी राइटिंग है, स्टोरी राइटिंग है based on beginning line, outline, cues. तो जो स्टोरी राइटिंग होता है उसी टाइप का है इसमें भी, जिसमें आपको कुछ दिया रहेगा जिसके बेस पे आपको इसको बनाना है। फिर ग्रामर पे चलेंगे तो देखिए ग्रामर में टेंसेस है, सब्जेक्ट वर्ब कॉनकॉर्ड है, मॉडल्स है, डिटरमाइनर्स है, रिपोर्टेड स्पीच है, कमांड्स एंड रिक्वेस्ट है, स्टेटमेंट्स है और क्वेश्चंस हैं। तो इसमें ग्रामर के टोटल 8 पार्ट हैं जो आपको कंप्लीट करना है। फिर इसके बाद लिटरेचर पे चलते हैं। तो लिटरेचर पे जो क्वेश्चन आएंगे वो एक्सट्रैक्ट बेस्ड भी हो सकते हैं, टेक्स्ट बेस्ड भी हो सकते हैं। इनका जो एम है आपके एबिलिटी को एसेस करना है, किस टाइप की एबिलिटी को कि कितना अच्छा आप इंटरप्रेट कर पा रहे हैं, इन्फ्लुएंस कर पा रहे हैं, और एक्सट्रापोलेशन बियॉन्ड द टेक्स्ट, माने टेक्स्ट के बाहर भी आप कितना सोच पाते हैं और टेक्स्ट के अंदर भी सोच पाते हैं। ऐसा नहीं कि जो पढ़ रहे हैं वही आएगा, ठीक है। तो मोमेंट्स में है आपका weathering the storm in Hiroshima, first chapter है इसका term 2 के लिए। सेकेंड में होगा द लास्ट लीफ, थर्ड है house is not a home, fourth है द बेगर। तो मोमेंट्स के 4 चैप्टर इसमें कवर हो रहे हैं। फिर बीहाइव में प्रोज में पैकिंग है, रीच फॉर द टॉप है, द बॉन्ड ऑफ लव है, इफ़ आई वेयर यू है। उसके बाद पोएम्स में देखिए no men are foreign, on killing a tree, the snake trying, तो ये तीनों हैं। तो इस प्रकार से टोटल जो है आपको जो टेक्स्ट बुक से या लिटरेचर पार्ट से आपका आएगा वो 4 चैप्टर है, 4 4 8 है और 8 3 11 है। तो 11 चैप्टर आपको प्रिपेयर करना है। आगे देखते हैं इसमें जो मार्किंग का वेटेज है वो कैसा है। रीडिंग के ऊपर जो वेटेज है वो 10 मार्क्स का है, ये तो term 1 में भी था। राइटिंग एंड ग्रामर पे 10 मार्क्स का है, लिटरेचर पे ये 20 मार्क्स का है। टोटल आपको 40 मार्क्स मिलेगा अगर आपने एकदम सही सही बनाया तो। उसके बाद जो इंटरनल असेसमेंट है वो 10 मार्क्स का है जो आपको स्कूल से मिलेगा, और ग्रैंड टोटल इसमें है term 2 का 50 मार्क्स। तो आशा करता हूँ ये जो मेरा वीडियो है आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगा। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।